कि नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका लरणी जी में दोस्तों उत्तर प्रदेश समुख्षा धिकारी और सहय奇 समुख्षा धिकारी की संखला में करते हैं आज कम जो वीडियो है बहुत ही महतुपूर्ण है आज में जानकारी हासिल करेंगे जनगणना 2011 के महत्वपूर्ट तत्यों में उत्तर प्रदेश जनगणना को एक नजर में जो महत्वपूर्ट पॉइंट्स हैं जिन से सवाल पूछे जाते हैं जनगणना से रिलेटेट जो आगामी जो आरो और यारो की परिक्षा उसके जिसको अन चात्रों तक जरूर पहुंचा है सेर जरूर करें जिससे इसका जो लाब है वह अधिक्तम लोग उठा सके तो आई शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश जनगणना 2011 संचिप्त में एक नजर में और जो भी संपूर्ण फैक्ट्स हैं उनकी जानकारी आसिल करते हैं तो चनगणना 2011 जो की हुई उत्तर प्रदेश की तो उसके अनुसार उत्तर प्रदेश की जो जनसंक्या थी वह थी 19 करोड 98 लाग 12341 तीक है कितनी थी 19 करोड 98 लाग 12341 और चनगणना में जो जनसंक्या की द्रश्टिकोर से अगर हम इस्तान की बात करेंगे तो सबसे जादा अगर आबादी की बात करते हैं विस्तु में तो वह चीन की है उसके बाद भारत का नंबर आता है फिर अमेरिका का और इंडोनेशिया का अगर इन चार देशों को छोड़ दिया जाए तो इसके बाद अगर किसी प्रदेश का नाम आता है जो आबादी के अनुसार बड़ा है तो वह है उत्तर प्रदेश मतलब चीन भारत अमेरिका इंडोनेशिया इन देशों के बाद किसी भी देश से अधिक जन्जंक्या उत्तर प्रदेश की है जो कि पाचवा इस्तान रखता है अगर हम प्रदेश और देश को कंसीडर ना करें तो अन्यता यह भारत में शर्वादिक जन्जंक्या वाला प्रदेश है तीक है आगे बात करते हैं अगर मावेदी की बात करते हैं तो भारत की कुलाबादी का 16.5 प्रतीसत जन्जंक्या उत्तर प्रदेश में निवास करती है तो 16.5% जन संख्या भारत की टूटल वह यूपी में है और पहले अगर 211 की जनगरना की हम बात करते हैं चुकि 10 साल पहले हुई थी 2011 से तो यह थी 16.1 है तो यहाँ पर इसमें व्रद्धी हुई है तो यह अगर हम बात करते हैं तो सबसे टॉप पर है और चेत्रफल की जब की अगर बात करेंगे तो चेत्रफल के इसाब से राजस्तान मध्यपरदेश महाराष्ट के बाद जो है भारत चौथे स्तान पर आता है जो की भारत की कुल चेत्रफल का साथ असमलों 33% ही है तो यहाँ पर जो ज़जशंक्या घं भडे नेकान लिग्म है उत्तरफल देश के बड़े नंगर दिगाम है अब बात करते की सरवाधिक हवाले चार ज्ले गजिनकी आवाज़ि सबसे ज्यादा थी 2011 की जनकरना के नुसार तो ये थी इलहाबाद मुरादाबाद गाजियाबाद और आजमगर कितनी इलहाबाद मुराधाबाद, गाजियाबाद और आजमगर सबसे ज़्यादा आबादी इलाबाद में है ठीक है कई बार यह जो सवाल पूछा जाता है यह पूछा जाता है इस प्रकार से कि सरवादिक आबादी के हिसाब से उत्तर प्रदेश का तीसरा जिला कौन सा है तो यह आता है कम आबादी वाले चार जिलों की तो सबसे कम आबादी वाले जो चार जिले है क्रमशा महोबा चित्रकूट हमीरपूर और स्रावस्ति है मतलब सबसे कम आबादी महोबा की है उसके बाद चित्रकूट की उससे अधिक है फिर हमीरपूर और स्रावस्ति ठीक है आगे बात कर जो अबादी है और सरवाधिक महिला अबादी इलहावाद में कहां पर है इलहावाद में तो ऑगे बात करेंगे अब जीरों से चैः अई वर की जक्ति संख्या जो कि भारत में बात करते तो उत्तर प्रदेश में भारत के पंदरा दस्तम्रालोच बात चारे लाग मतल हैं मतलब उन廉क करोड अठानय लाग जो आवादी था उसका प? सबसे अधिक अगर बात करते हैं तो इलावाद जिले में इसके बाद मुरादाबाद और सीतापुर जिलों के नाम आते हैं मुरादाबाद और सीतापुर सबसे ज्यादा किसमें इलावाद में अब बात करते हैं कि प्रतीसत के इसाब से सरवाधिक जो जन संख्या है जिरो से च्छयाय वर्ग की तो यह हैं बहराईच में सबसे ज्यादा और सबसे कम जो है वह उत्तर प्रदेश में कहां पर है उत्तर चीरो से च्छय आउवर्क के बच्चों की वह है कहां पर इलाबाद में लेकिन अगर हम प्रतीसत की बात करते हैं तो बहराइच में जो की 18.7 प्रतीसत है और सबसे कम कानपुर में जो की 11.3 प्रतीसत है तो यह आप आप बिल्कुल भी कन्फ्यूज नहीं होंगे की में जण संक्या है सब से ज्यादा लेकिन प्रतीस थीसत के सबसे ज्यादा बहराइच में आगए बात करेंगे कि तंतर्प्रदेश की दस्प्रदिदर की अथी कि 8.2 10 कर बात करते हैं तो 17.7 प्रतिसत से अधिगरitting ठीक है कि आगे मात करेंगे कि सबसे अधिक ब्रदीदर वाले चाहत जिलय कौन से हो तो 2011 की ज्नष्य सबसे अधिक व्रतिदर वाले जो 4 जिलय है वह गौतम बुध्यागर उसके बात गाजियाबाद श्रावस्ती और बहराईज इसमें सबसे अधिक व्रधिदर जो राज ये हैं वो हैं कानपुर हमीरपुर बागपत और इसके बाद फतेवपुर और देवरिया का नाम आता है फतेवपुर और देवरिया ठीक है तो बहुदा टॉप थरी पूछे जाते हैं अगर तीसरा पूछे जाएगा दसकी अवरत दिदरवाला जिला कौन सा है तो कम जो व्रदिदर रही कानपुर में वह 9.9 रही लगभग 10 रही और इसके बाद यह चुक्रम है वह बढ़ता गया और सबसे अधित जो की गौतम बुदनगर में थी लगभग 50 प्रतीसत थी 49 परसेंट थी तो यह आपर आप याद रखेंगे सरवाधिक व्रदिदर कितने प्रतीसत रही अगर यह पूछा जाता है तो 49.1 और सबसे कम कितनी रही तो 9.9 जो की कानपुर की तो आगे बात करेंगे जन संक्या गनत्तु की तो जन संक्या गनत्तु क्या होता है कि प्रति वर किलोमेटर में कितने व्यक्ति निवास करते हैं किसी भी स्तान पर तो वहां रहा एक थीक है कि cupcakes 103 प्रति ग्रत्य किलूमेटर हम तर ग्रमामले में उत्तर प्रदेस ठान कॉंसा है कैंश क览 उत्तर प्रदेश देश में चौत कि इश्थान पर एच्छीत ग्रत के मामले में जो दिख रही तो वो थे गाजियाबाद वाराण असी और लखनव गाजियाबाद बनारज लखनव और भदोई के बाद कानपूर यह पांच जो है जो सीर्स के जिले रहे जन्संक्या गनत्यो में और गत्ट करते हैं कि नियूंतम पॉत में ललिटपुर हमीरपूर महोबा और चित्रकूर जयुकि नियूंतम गनत्यो ज़िले रहे गाजियाबाद जहां पर सबसे ज्यादा जन्संक्या गनत्तों है वो 3971 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमेटर के इसाफ से यहां पर जन्संक्या गनत्तों है और ललितपुर में जहां पर सबसे कम है वह है 242 242 जो परसंस पर वर किलोमेटर है कि गाजियाबाद में लगबग 4000 व्यक्ति प्रति वर किलोमेटर ती जहां आगे बात करते हैं उसाख्षर्टा कि तोуется एक उत्तरप्देश की साख्षर्टा फुल सरष्ट दसम्लों साथ प्रतिसत रही 2011 की जनगणना के नुसार उत्तरप्रदेश की साक्षर्टा दर कितनी रही सरसट दसमलो सा 67.7 परसें जिसमें पूरुस साक्षर्टा प्रतीसद जो रहा वह सब्तर दसमलो तीन प्रतीसद रहा और महिला साक्षर्टा साक्षर्टा में अगर व्रधी की बात करते हैं तो 2001 की जनगणना से 2011 की जनगणना में 11.34 प्रतीसद की व्रधी हुई ठीक है कितनी हुई 11.34 प्रतीसद की व्रधी अगर बात करते हैं कि उत्तर प्रदेश साक्षर्टा जनसंख्या जो व्रधी रही वह तीसरे इस्तान पर रही तो उत्तर प्रदेश देश में अगर साक्षर्टा व्रधी की बात करते हैं तीसरे इस्तान रखता है ठीक है अगर बात करते हैं सरवाधिक साक्षर्टा वाले सबसे जादा से जिला उत्तरफ्ष सकान पूर दूसरे स्थान पर प्रतमस्तान पर गौतम बुद्ध नगर तीसरी स्थान पर Is Bere गाजियाबाद है ठीक है और अगर हम परसेंटेज की यहां पर बात करेंगे तो 80 परसेंट साक्षर्टा जो है गौतम बुद्धनगर की और कानपूर नगर की अगर हम बात करते हैं तो यह इससे एक प्रतिसत कम 79 परसेंट रही और इसी प्रकार एक एक प्रतिसत की स्रावस्ति में इसके बाद बहराइच में बलरामपूर में बदायू में और रामपूर में सबसे कम जो साक्षर्टा वाले जिले हैं वह सबसे कम स्रावस्ति इसके बाद स्रावस्ति से अधिक बहराइच में फिर बलरामपूर बदायू और रामपूर स्रावस्ति में 50 प् पर है तो अगर पूछा जाता है तो सबसे अधिक साक्षर्टा वाला जिला किस प्रतिसत के साथ टॉप किया तो यह गौतम बुद्र नगर राज हो की 80 परसंट जिसने साक्षर्टा हासिल की 80.12 इसके बाद कानपूर नगर जिसने 79.65 परसंट और इया ने 78 परसंट और इतावा ने भी 78 और गाजियाबाद ने बाद में भी जो स्रावस्ति वे टाप पर है सबसे कम में बाटम पर है यहां पर बोला तो न्यूंतम साक्षर्टा पूरुस और महिला की जो है वैसरावस्ति में अगर सब्समिला करके बात करते हैं तो स्रावस्ति यह जो कि 46.7 के साथ बाटम में है सरवादिक पुरुस साक्षर्टा के गरमाज करतें तो यहाथम बुद्यनगर में है क्योंकि टॉप पर था कम्प्पूरुन उस्में humanity परशंट पर तो गौत्तम बुद्नगर में पुरुस साक्षर्टा जो है वह सबसे ज़्यादा है और महिला साक्षर्टा के अगर बात करते हैं तो यह कानपूर नगर में सबसे ज़्यादा है सायुक्त रूप से कानपूर नगर की साक्षर्टा उत्रफदेश में दूसरा इस्तान रखती है लेकिन महिला साक्षर्टा दर में कानपूर उत्रफदेश का 912 जो मैला है प्रति एक हजार व्यक्ति दर्द वी है जो की तोजार एक की तुलना में 14 अधिक है ठीक है कितना अधिक है अधिक है मतलब अगर हम दोजार एक की लिंगा रुपात की बात करते हैं तो यह हमारा इससे जब चौदा कम कर देंगे तो 898 मैला है प्रति हजार व्यक्ति थी ठीक है सिर्स लिंगा रुपात वाले जिले मतलब जहां पर लिंगा रुपात सबसे ज्यादा है वह है जौनपूर आजमगड़ और देवरिया जौनपूर आजमगड़ और देवरिया यह सिर्स लिंगा रुपात वाले जिले हैं अगर बात करते हैं कि नियूनुतम लिंगा जो सबसे का में मतलब यहां पर मैलाओं की संख्या बहुत ही का मैं पुर्सों की पेक्षा जो की आठ सो पचास आठ सो इक्यावन है और जॉनपुर में जो मैलाओं की जनसंख्या है वह एक हजार चौबीस है प्रति हजार व्यक्ति कितनी है वन जिरो टूफोर पर जो मेल कैंडिडेट हैं कि आगे बात करते हैं हूपी की ग्रामीड जनसंख्या कप प्रतिशत सच्ट का सहर में निवास कटा है अगरे मामलों में अगर बात करते हैं तो महाराश्ट का इस्थान पहला और उत्तर प्रतेश दूसरा इस्था रखता है नगरी जनसंख्या के मामले में ठीक है तो उत्तरपदेश का नगरी जनसंख्या में कौन सा इस्तार है तो यह दूसरा इस्तार रखता है जो दोस्तों यह कुछ महत्पूर्ड फैक्ट्स थे उत्तरपदेश जनसंख्या से रिलेटेड जो की आरो और यारो के आगाम इक्जाम से जिसमें उत्तर प्रदेश की जी के पूछी जाती है उसके लिए बहुत ही मैत पूर्ण है तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो इसको जरूर लाइक करें और शेयर जरूर करें अधिक धरीएक बहाँ जासरे जाने जरूर कर रहन में उती है ।